हेलो दोस्तों and welcome to improve learning with Aditya. दोस्तों, आपके आगामी एग्जाम को ध्यान में रखते हुए आज हम आपके gs का जो हिस्ट्री का टॉपिक है उसे कवर करना स्टार्ट कर रहे हैं। तो दोस्तों, आपको पता है कि यूपीएससी या फिर हम स्टेट पीसीएस की बात करें तो उसमें जो हिस्ट्री है उसे मुख्यतः तीन भाग में बांट के हम पढ़ते हैं। पहला है एंशिएंट हिस्ट्री, उसके बाद मिडेवल है, और जो सबसे इम्पॉर्टेंट है हम बात करें तो वह मॉडर्न हिस्ट्री। दोस्तों, इसके अलावा एक और पार्ट इसका है जो इंडियन कल्चर है। तो आज जो हम पढ़ने वाले हैं दोस्तों वो मॉडर्न इंडिया के बारे में पढ़ने वाले हैं। तो उस मॉडर्न इंडिया में जो हमारा आज का टॉपिक है वह यूरोपीय कंपनियों का भारत में आगमन। दोस्तों, कौन-कौन सी यूरोपीय कंपनियां भारत आई, उन-, कितने समय तक उन्होंने भारत में शासन किया, भारत में किस तरह से व्यापार किया, किस तरह से इसे लूटा और कौन-कौन से युद्ध हुए, उसको हम इसके अंतर्गत कवर करेंगे। तो दोस्तों, आज इसका पहला पार्ट है। तो अगर ये वीडियो आप लोगों को पसंद आती है तो इसे प्लीज़ ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर कीजिएगा, तथा अगर कुछ इसमें कमियां हो तो प्लीज़ इसे कमेंट के माध्यम से हमें ज़रूर बताइएगा, जिससे हम इसके नेक्स्ट वीडियो में सुधार कर सकें। तो चलिए आज की वीडियो का हम स्टार्ट करते हैं।
हेलो दोस्तों, आज हम यूपीएससी सिलेबस के अंतर्गत हिस्ट्री का अध्ययन करेंगे और यह सब्जेक्ट आपको किसी भी वनडे एग्जाम में काम आएगा, चाहे सीडीएस हो, एनडीए हो, कुछ भी, एवरीथिंग। और हिस्ट्री का यूपीएससी सिलेबस का दो पार्ट होता है, एक प्रीलिम्स टेस्ट का होता है और सेकंड होता है मेंस। तो प्रीलिम्स टेस्ट में आपका शामिल होता है, मैं अपने पढ़ाने के तरीके के और रूप से आपको अवगत कराता हूँ। तो उसका जो रूप होगा, सर्वप्रथम आपको मॉडर्न इंडिया, प्रीलिमिनरी टेस्ट के अंतर्गत मॉडर्न इंडिया, फिर मिडावल इंडिया, एंशिएंट इंडिया और देन इंडियन कल्चर। और यही चारों पार्ट मेंस में भी होते हैं और एक चौथा उसमें मतलब एक अलग से पार्ट जुड़ जाता है, वर्ल्ड हिस्ट्री। तो दोस्तों, आज आप history of modern India, आधुनिक भारत का इतिहास पढ़ेंगे। तो आधुनिक भारत का इतिहास का जो प्रारंभ है 1707 ईस्वी से औरंगजेब की मृत्यु के पश्चात माना जाता है। औरंगजेब की मृत्यु के पश्चात भारत की स्थिति क्या थी, राजनीतिक स्थिति क्या थी, सामाजिक स्थिति क्या थी, आर्थिक स्थिति क्या थी, इन बातों को हम जानेंगे। और इन बातों को जानने के लिए राजनीतिक स्थिति के अंतर्गत हम पढ़ेंगे क्षेत्रीय शक्तियाँ और यूरोपीय व्यापारिक समूह। तो क्षेत्रीय शक्तियों में हम जान लेते हैं कि क्षेत्रीय शक्तियों में कौन-कौन से राज्य शामिल थे। तो उत्तराधिकारी राज्य के अंतर्गत बंगाल, अवध, हैदराबाद और विद्रोही राज्य के अंतर्गत मराठा, पंजाब के सिख, आगरा, मथुरा के जाट और स्वतंत्र भारत के अंतर्गत मैसूर, त्रावणकोर जो केरल का एक क्षेत्र है और राजपुताना।
और उसके बाद जो है यूरोपीय शक्तियों का आगमन होता है। यूरोपीय शक्तियों का आगमन भारत में महज एक आकस्मिक कोई घटना नहीं है, क्योंकि चौदह सौ तिरपन ईस्वी में जब कुस्तुनतुनिया पर तुर्कों का अधिकार हो जाता है, उसके बाद जो है यूरोपीय देशों को व्यापार करने के लिए अन्य रास्तों की खोज करनी पड़ती है। और तत्पश्चात जो है वास्को डी गामा पुर्तगाली यात्री जो केप ऑफ गुड होप होते हुए इंडिया पहुँचते हैं और फिर आगे अन्य देशों का आगमन शुरू होता है। तो यूरोपीय शक्तियों में हम देखेंगे सर्वप्रथम पुर्तगाली, फिर डच, ब्रिटेन, डेनिश, फ्रांस, इसी क्रम में आए और पुर्तगालियों का आगमन सर्वप्रथम होता है। तो पुर्तगालियों में सर्वप्रथम नाविक जो है वास्को डी गामा सत्रह मई चौदह सौ अंठानवे को भारत के तट पर पहुँचे, जिनका हिंदू राजा, जिनको जमोरिन की उपाधि प्राप्त थी, स्वागत करते हैं और इनको भारत में व्यापार करने का एकाधिकार देते हैं। व्यापार का एकाधिकार, यह शब्द काफ़ी कॉमन हो जाएगा आपके लिए, क्योंकि व्यापार का एकाधिकार, जितनी भी कंपनियां आएंगी भारत देश में, सब में व्यापार का एकाधिकार प्राप्त करने के लिए होड़ मची रहेगी और इसी होड़ में उन कंपनियों के आपस में टकराहट होता है और इसी टकराहट में जो है ब्रिटेन सबसे आगे निकलता है और भारत पर 200 सालों तक अपना शासन चलाता है। तो हम पुर्तगालियों की बात कर रहे थे, तो पुर्तगालियों में जब व्यापार करने की एकाधिकार इनको प्राप्त हो जाएगा, उसके बाद ये भारत में कारखाने स्थापित करना चालू करेंगे। तो कारखाने का मतलब यहाँ इस बात से है कि कारखानों में कोई उत्पादन उत्पादन नहीं होगा। नहीं तो काफ़ी लोग समझते हैं कि कारखाना मतलब कुछ मशीनें लगी होंगी और उसके अंदर जो है किसी चीज़ का उत्पादन किया जाएगा, ऐसा कुछ है नहीं। यहाँ कारखानों से मतलब सीधा सीधा है कि वहाँ पर भारतीय वस्तुओं का, सामानों का भंडारण होगा, जिनका संग्रह कर उन्हें यूरोप में भेज दिया जाता था। और जब वास्को डी गामा भारत में व्यापार करना स्टार्ट करेंगे तो उनका जो है अरब व्यापारियों के साथ या पूरे मतलब कोई भी देश जब भारत के साथ व्यापार करना प्रारंभ करेगा, अन्य देश आएंगे, व्यापार होगा, तो अरब के व्यापारी इसका विरोध करते हैं, क्योंकि अरब से भारत का व्यापार पहले भी होता रहा है और इनसे जो है उनका आर्थिक हित जुड़ा था।
वास्को डी गामा के बाद हम एक पुर्तगाली गवर्नर जो आते हैं, फ्रांसिसो डी अल्मेडा। कहीं कहीं फ्रांसिस्को भी लिखा होता है, किसी किसी किताब में फ्रांसिस्को भी, फ्रांसिसो लिखा होता है। तो यहाँ पे लिखा हुआ है फ्रांसिस्को डी अल्मेडा, जो कि 1505 में भारत में आते हैं और इनका जो है कार्यकाल होता है 1505 से 1509 ईस्वी था। ये जो है ब्लू वाटर पॉलिसी, यहाँ दोस्तों लिखा हुआ है ब्लू वाटर पॉलिसी, तो ब्लू वाटर पॉलिसी पर बल देते हैं। ब्लू वाटर पॉलिसी के अंतर्गत यह भारतीय हिंद महासागर पर अपना वर्चस्व कायम करना चाहते हैं और इसके अंतर्गत जो अन्य जहाजी बेड़े हैं उन पर जो है अपना नियंत्रण स्थापित करना चाहते हैं। और इन्हीं में अगले गवर्नर के बारे में जान लेते हैं, अल्बुकर्क। तो गवर्नर अल्बुकर्क भारत में पुर्तगाली पुरुषों को भारतीय स्त्रियों से विवाह करने के लिए प्रोत्साहित करते हैं ताकि अधिक से अधिक बस्तियां जो है भारत में बसाई जा सकें। और इसके बाद डचों का आगमन होता है भारत में। डचों में सबसे पहले Cornelis de Houtman Cape of Good Hope होते हुए सुमात्रा को पार करते हुए आते हैं भारत और यह पहले डच नागरिक थे। डच जो है प्रारंभ में इंडोनेशिया तक केंद्रित थे और मसालों के व्यापार में संलग्न रहते हैं और इंडिया में आने के साथ साथ ही अपना व्यापार में सूती वस्त्र को भी शामिल कर लेते हैं, जिससे इन्हें अत्यधिक लाभ होता है। और इनकी अधिकांशतः जो व्यापारिक फैक्ट्रियां थीं वह पूर्वी तट पर थीं, जैसे पुलिकट, सूरत चिनसुरा, कासिम बाजार, पटना बालासोर और कोचीन आदि। और तत्पश्चात जो है डचों का जो पतन होता है सत्रह सौ उनसठ ईस्वी में होता है। डचों का अंग्रेज़ों के साथ बेदरा के युद्ध में डच पराजित होते हैं और इसी के साथ उनका भारत में पतन हो जाता है। इसके बाद जो है अंग्रेज़ों का आगमन होता है भारत में और पंद्रह सौ निन्यानवे ईस्वी में कुछ व्यापारियों द्वारा एक कंपनी बनाई जाती है और कंपनी का नाम है Merchant of London Trading to the East Indies Company. यह नाम काफ़ी बड़ा है, लेकिन इसी को बाद में ईस्ट इंडिया कंपनी के नाम से जाना जाता है।
ईस्ट इंडिया कंपनी के नाम से जाना जाता है। और इसे ही इकतीस दिसंबर सोलह सौ ईस्वी को महारानी एलिजाबेथ ने एक रॉयल चार्टर जारी करके, रॉयल चार्टर जारी करके पंद्रह वर्षों के लिए व्यापारिक एकाधिकार देती हैं। पंद्रह वर्षों के लिए व्यापारिक एकाधिकार देती हैं। याद रखिएगा, पंद्रह वर्षों के लिए देती हैं। और 1609 ईस्वी में इसी एकाधिकार को जो है 1609 ईस्वी में इसी एकाधिकार को ब्रिटिश सम्राट जेम्स प्रथम के द्वारा अनिश्चित कालीन व्यापार एकाधिकार प्रदान कर दिया जाता है। और फिर धीरे धीरे अंग्रेज यहाँ के राजाओं से व्यापार करने की अनुमति मिलती जाती है। अनुमति का मतलब एकाधिकार से है कि मतलब हर जगह इनको एकाधिकार मिले, बंगाल में, अवध में, उड़ीसा में, जहाँ जहाँ अपनी फैक्ट्रियाँ स्थापित कर सकें। इसी के क्रम में हम जानते हैं कि 1613 ईस्वी में जहांगीर ने सूरत में अंग्रेज़ों को स्थायी कारखाना स्थापित करने की अनुमति प्रदान की। इसके अलावा 1623 तक अंग्रेज़ों ने सूरत, आगरा, अहमदाबाद, मसूलीपट्टनम, भड़ौच में अपनी व्यापारिक कोठियाँ की स्थापना कर ली। धीरे धीरे जो है अंग्रेज़ों का भारत पर एकाधिकार होता चला गया और इन्होंने कोलकाता शहर की नींव रखी। सत्रह सौ ईस्वी में कोलकाता को इन्होंने अपना पहला प्रेसिडेंसी नगर घोषित किया। सत्रह सौ ईस्वी में पहला प्रेसिडेंसी नगर घोषित किया और सत्रह सौ चौहत्तर से लेकर 1911 तक यह ब्रिटिश भारत की राजधानी रहा। 1911 में एक दिल्ली दरबार फिर लगेगा और उसके बाद जो है कोलकाता को राजधानी से अपदस्थ कर दिल्ली को राजधानी बना दिया जाएगा। वो हम दिल्ली दरबार में आगे पढ़ेंगे। और इसके बाद होता है डेनिसों का भारत में आगमन होता है। तो डेनिस भारत में सोलह सौ सोलह ईस्वी में आए और इनका कुछ खास इतिहास नहीं रहा है, तो बस इनका यही जान लेते हैं कि 1620 ईस्वी में ट्रैंकोबोर और सोलह सौ छिहत्तर ईस्वी में सेरामपुर में अपनी फैक्ट्रियाँ स्थापित करते हैं। और दूसरे यूरोपीय देशों की तरह यह भी अपनी स्थिति को भारत में मजबूत नहीं बना पाते हैं। 1745 तक ये अपनी सारी फैक्ट्रियों को अंग्रेज़ों को बेचकर चले जाते हैं। दोस्तों यहाँ पर भेज कर चली गई, तो ये भेज कर नहीं चली गई, बेच कर चली गई, ठीक है। और फिर सबसे लास्ट में फ्रांसीसियों का भारत में आगमन होता है। फ्रांसीसी भारत में दूसरी यूरोपीय कंपनी की अपेक्षा सबसे बाद में सोलह सौ चौंसठ ईस्वी में आए और सोलह सौ चौंसठ ईस्वी में आने के पश्चात यह इनका जो है भारत में ब्रिटेन से काफ़ी भिड़ंत होगी और इसके दौरान हम काफ़ी जो है लड़ाइयाँ देखेंगे जो ब्रिटेन और फ्रेंच, ब्रिटेन और फ्रांस के मध्य होगी। तो सोलह ईस्वी में यह लुई चौदहवें के मंत्री कोलबर्ट के प्रयास से फ्रेंच ईस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना की गई। फ्रेंच ईस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना की गई। देखिएगा दोस्तों, यहाँ फ्रेंच ईस्ट इंडिया कंपनी है और यह जो कंपनी का जो है सारा खर्च फ्रांस की सरकार वहन करती थी। इस कंपनी का सारा खर्च फ्रांस की सरकार वहन करती थी, जबकि ब्रिटेन का नियम इससे ठीक विपरीत था, क्योंकि ब्रिटेन की जो ईस्ट इंडिया कंपनी थी वह अपना खर्च जो है भारतीय खर्चों से ही वसूल लिया करती थी। और इसके, इसकी जानकारी भी हमको जब हम ब्रिटेन के बारे में पढ़ेंगे तो अच्छी तरीके से मिलेगी। और ब्रिटेन की नीतियाँ कैसी थीं, फ्रांस की नीतियाँ कैसी थीं, इन दोनों नीतियों को जब हम पढ़ेंगे तो पता चलेगा कि ब्रिटेन की जो नीतियाँ थीं वह फ्रांस की अपेक्षा काफ़ी तीव्र गति की थीं और प्रगतिशील थीं, एक तरीके से कहा जा सकता है, क्योंकि उनमें निर्णय लेने की क्षमता उनके पास थी, जबकि फ्रांस में निर्णय लेने की क्षमता फ्रांस के सरकार के पास थी। और जब तक फ्रांस से निर्णय आ, इंडिया आता उतने समय में ब्रिटेन की जो कंपनी थी ईस्ट इंडिया, वह खुद निर्णय लेकर अपने कामों को एक अलग ही मुकाम तक पहुँचा देती थी, जिससे कि फ्रांस पिछड़ जाता था। और फ्रांस के जो सोलह सौ अड़सठ ईस्वी में फ्रैंकिस, फ्रैंकोइस, माफ़ करिएगा दोस्तों, सोलह सौ अड़सठ ईस्वी में फ्रैंकोइस कैरो के द्वारा सूरत में प्रथम फैक्ट्री की स्थापना की गई। इसके अलावा सोलह सौ उनहत्तर ईस्वी में गोलकुंडा के सुल्तान से अधिकार प्राप्त कर मसूलीपट्टनम में दूसरी व्यापारी, मसूलीपट्टनम में दूसरी व्यापारिक कोठी की स्थापना की गई। और 1721 ईस्वी में फ्रांसीसियों ने मॉरिशस, 1725 ईस्वी में मालाबार में स्थित माहे तथा सत्रह सौ उनतालीस में कोरिकल पर अधिकार कर लिया। बाद में ये सोलह सौ तिहत्तर में कुछ गांवों को मिलाकर एक शहर का निर्माण करते हैं, जिसे आज पांडिचेरी के नाम से जाना जाता है। और यही फ्रांसीसियों ने फोर्ट लुई नामक किला बनवाया था। यहीं पर फ्रांसीसियों ने फोर्ट लुई नामक किला बनवाया। 1742 तक फ्रांसीसियों की महत्वाकांक्षा बढ़ गई। जाहिर सी बात है, मुनाफा जहाँ पर है वहाँ पर महत्वाकांक्षा बढ़नी तय है। तो 1742 तक फ्रांसीसियों की महत्वाकांक्षा बढ़ गई और गवर्नर डुप्ले ने भारतीय राज्यों में हस्तक्षेप करने लगे और इस दौरान जिसका परिणाम यह हुआ कि वह भारत के राज्यों को अधिक से अधिक जीत कर अपना विस्तार कर सकें। और इसके फलस्वरूप आप देखेंगे कि ब्रिटेन से इनका जो है झड़प होगा और जिस झड़प में ब्रिटेन और फ्रांस के बीच तीन युद्ध लड़े जाएंगे, जिन्हें कर्नाटक युद्ध के नाम से जाना जाता है। और इन्हीं तीन युद्धों के पश्चात जो है, आखिरी युद्ध के पश्चात फ्रांस का भारत से पतन प्रारंभ पतन हो जाता है और वह भारत में केवल एक व्यापारिक कंपनी के रूप में रह जाती है। दोस्तों, आज के लिए सिर्फ इतना ही और आगे आने वाले वीडियो में आपको पूर्ण रूप से पुर्तगालियों के आगमन और उन्होंने भारत में क्या किया और उनके बाद आने वाले देशों ने भारत में क्या किया, कैसे किया, इन सभी चीज़ों का हम अध्ययन करेंगे। धन्यवाद।